मैं एक ट्रेनिंग कंडक्ट करा रहा हूँ, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर। Thermal printer आपको चाहिए अगर आप Amazon Flipkart या फिर Meesho पे सेलर हैं। Thermal printer क्या है? ये एक Thermal printer है जिससे आप प्रिंट आउट कर सकते हैं अपने लेबल, Invoice, अब सब कुछ इसी से हो रहा है। पहले इसकी ज़रूरत नहीं थी, पहले इसकी रिक्वायरमेंट नहीं थी, पहले हमारा जो काम चलता था वो इस वाले प्रिंटर से चलता था, यानी कि लेज़र प्रिंटर से हम प्रिंट आउट करते थे। Simple A four size paper रखे हमने और प्रिंट आउट कर लिए लेबल्स। लेकिन अभी क्योंकि अपडेट हुआ है Amazon Flipkart पे, तो यहाँ पे अब Thermal printer की आपको ज़रूरत है जो कि आपको प्रिंट करके देगा Invoice और लेबल। इस Thermal printer का यूज़ क्या है? लेबलिंग के लिए प्लस MRP tags के लिए। तो आपको MRP टैग निकालने हो तो आप इस प्रिंटर के थ्रू भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे सेलर की एक रिक्वायरमेंट हो गई है, क्योंकि पहले MRP लेवल भी इतना मतलब Amazon Flipkart पे मैंडेटरी नहीं था, लेकिन अब वो मैंडेटरी हो चुका है। इसके अलावा लेबल Invoice आपको निकालना है ताकि वो जो लेबल आप प्रिंट आउट निकालते थे लेज़र प्रिंटर से, उसमें रब हो जाता था, कस्टमर का एड्रेस, ट्रैकिंग आईडी रब हो जाता था, पैकेट बहुत लॉस्ट होते थे। तो इसीलिए उन्होंने Amazon Flipkart ने कहा कि अगर आप Thermal printer से प्रिंट करेंगे तो वो जो रब होता है, एड्रेस वगैरह जो मतलब डिस्कार्ड होता है, वो सब नहीं होगा। Thermal printer से आप कैसे MRP टैग प्रिंट करेंगे? MRP टैग के लिए हमें पता ही है, जैसे हम Amazon Flipkart पे सेलर हैं तो हमें product का नाम, product का कलर, साइज़, SKU, इसके अलावा कब मैन्युफैक्चरिंग हुई है, कब एक्सपायरिंग होगी, ये डिपेंडिंग करता है कि क्या कैटेगरी में आप डील कर रहे हैं, तो उस हिसाब से हम टैग बना लेते हैं। अब यहाँ पे हमने टैग प्रिंट आउट किया। टैग प्रिंट आउट करने का भी बहुत ईजी है, सीधे कंट्रोल प्लस पी आपने प्रिंट करा और आपका प्रिंट आउट हो गया। जैसे आप नॉर्मल प्रिंटर में करते हैं उसी तरीके से आप इस प्रिंटर में भी प्रिंट आउट देंगे। तो अपने product देखिए कितने हैं, उस हिसाब से लेबल डिसाइड करिए, उतने प्रिंट आउट कर लीजिए और product पे पेस्ट कर दीजिए। तो आपका ये काम ख़त्म हो जाता है। जब भी ऑर्डर आएगा आपको SKU भी लिखा हुआ दिखेगा, यानी कि आपके एम्प्लॉयज़ के लिए भी ईजी रहेगा कि किस तरीके से product को निकालना है। अब ये तो लेबल है एक अपने हिसाब से, अब इसमें साइज़ भी आप कम कर सकते हैं, अगर छोटा लेबल बनाना है, बड़ा लेबल बनाना है तो बड़ा कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है लेबल डिसाइड कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो ये हो गया MRP लेबल किस तरीके से करेंगे। इसी तरीके से इसमें आप लेबल भी प्रिंट कर सकते हैं, शिपिंग लेबल, जिसे अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पे जब ऑर्डर्स आते हैं, जब हम उसको प्रिंट करते हैं लेबल प्लस Invoice, वो दोनों चीज़ें यहाँ से प्रिंट आउट हो जाएंगी। तो आपका काम दोनों तरीके से हो गया। यहाँ पे MRP लेबल जो मैंडेटरी है, शिपिंग लेबल जो मैंडेटरी है, दोनों काम आपके हो जाते हैं इससे। तो ये प्रिंटर यूज़फुल है। आप अगर Amazon Flipkart पे सेलर हैं तो आपको ये प्रिंटर ले लेना चाहिए। अब ये प्रिंटर जब आपने ले लिया तो आपको किस तरीके से इंस्टॉल करना है। इंस्टॉलेशन के लिए आपको इसमें दो चीज़ें चाहिए। सबसे पहले टैग और दूसरा आपका कार्बन पेपर। ये दोनों चीज़ें आपको इसमें लगेंगी। अब लगाने के लिए बहुत ईजी है, मशीन को आप ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद यहाँ पे टैग की जगह है, आप इसको सबसे पहले निकालेंगे, यहाँ पे टैग लगा लेंगे। तो टैग यहाँ पे अलग-अलग साइज़ के आते हैं, जैसे MRP के लिए निकालेंगे आप तो आपको छोटा टैग निकालना पड़ेगा, अगर आप उसको Shipping Label के लिए निकालेंगे तो बड़ा टैग निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो क्लिप है उसके थ्रू आप इसको एडजस्ट करेंगे। इस क्लिप के थ्रू आप एडजस्ट कर सकते हैं टैग का साइज़। जब ये सेट हो जाए तो सेकेंड चीज़ आती है आपकी कार्बन पेपर। कार्बन पेपर से आपका ये प्रिंट आउट होता है। तो कार्बन पेपर लगाने के लिए आपको इस जगह से सबसे पहले ये रॉड निकालनी पड़ेगी, फिर यहाँ पे इंसर्ट करना पड़ेगा कार्बन रोल, और फिर जो है आप इसको इंस्टॉल कर दीजिए। तो ये आपका इंस्टॉल हो जाएगा और मशीन में आ गया रेडी टू यूज़। जो हम सिस्टम पे जाएंगे हमारे पास लेबल आएगा कि किस तरीके का हमें लेबल प्रिंट आउट करना। तो मैं एक एग्जांपल के लिए आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से मैंने प्रिंट करा। जो जो मैं यहाँ पे लिखूँगा वही प्रिंटर से प्रिंट आउट होगा। अब नए सेलर्स के माइंड में आता है किस ब्रांड के साथ जाएं, यानी कि जो Thermal Printer वो परचेज़ करने जाएं तो कौन सी ब्रांड का परचेज़ करें। बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा यहाँ पे TSC के प्रिंटर लें। TSC के प्रिंटर क्यों? क्योंकि मैं इसको बहुत रफ एंड टफ यूज़ कर रहा हूँ। लगभग छः साल मुझे हो गए इसको यूज़ करते हुए और अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई। जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं सब इसको यूज़ करते हैं, मैं भी इसको यूज़ करता हूँ। तो अपने अकॉर्डिंगली आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नए सेलर्स के साथ दिक्कत यही होती है कि वो ऐसी चीज़ लेना चाहेंगे कि जिससे जल्दी ख़राब ना हो और उसको रफ एंड टफ भी यूज़ किया जाए, दूसरे लोग भी यूज़ करें तो जल्दी से ख़राब ना हो। Amazon, Flipkart, Meesho पे जो भी सेलर्स हैं उनको इस प्रिंटर की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि product पे MRP tag plus shipping label दोनों ही चाहिए। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप TSC के प्रिंटर पे जाएँ और नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, उस लिंक से आप परचेज़ कर सकते हैं।